तो मूवी की शुरुआत होती है बॉस्टन पुलिस से, जहां दो Detective स्पेंसर और ड्रिस्कॉल एक कैप्टन जॉन के घर पर पूछताछ करने पहुंचे, जहां जॉन ने अपना मौसम रंगीन बनाया हुआ था। साथ ही उसने अपनी बीवी को मार पीट कर उसे भी रंगीन किया हुआ था, जिस वजह से स्पेंसर और जॉन की लड़ाई होने लगी। वैसे लड़ाई कम, असल में तो जॉन की पिटाई हो रही थी। और इसी पिटाई के साथ the explainers cult introduce करते हैं स्पेंसर कॉन्फिडेंशियल। तो अब कहानी पाँच साल आगे आई, जहां उस मार पिटाई की वजह से स्पेंसर को जॉब से निकालकर पाँच साल की सजा सुना दी गई। लेकिन वो जॉन के पास किस इंटरेस्टिंग सी मिस्ट्री को सुलझाने गया था वो तो हमें आगे पता चलेगा। बस तब तक आप वीडियो को लाइक करके बने रहिए। अब जेल में स्पेंसर के सामने ये छंगा आकर बैठा, जिसकी जेल के बाहर और अंदर सब जगह बातचीत थी। लेकिन तभी कुछ कैदियों ने स्पेंसर पर हमला किया, जिसका स्पेंसर ने भी मुंह तोड़ हाथ मोड़ जवाब देते हुए सबको प्रसाद दे ही दिया। लेकिन क्या फायदा, क्योंकि अब तो उसकी पाँच साल की सजा पूरी हो गई, इसलिए उसे जेल से निकाल दिया गया। जहां उसका पुराना दोस्त हेनरी स्पेंसर को लेने आया। तभी हेनरी ने बताया कि अभी तुम्हारी गर्लफ्रेंड लॉरा भी आएगी, लेकिन स्पेंसर अपनी गर्लफ्रेंड से नहीं मिलना चाहता क्योंकि वो बहुत कलेश करती थी, इसलिए वो हेनरी के साथ यहाँ से निकल गया। अब हेनरी स्पेंसर को अपने घर पर लाया, जहां उसने अभी तक स्पेंसर के कुत्ते टॉमी को पाल रखा था। लेकिन अब टॉमी का ध्यान ये भौक I mean hoc रखता, जिसके साथ ही स्पेंसर को रूम शेयर करना होगा। तभी दूसरी तरफ कैप्टन जॉन जब घर वापस आने लगा तो तभी एक गैंग ने उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट करते हुए उससे पूछा कि आखिर तुमने हमारे बारे में उसे क्यों बताया, जिस पर जॉन ने वीडियो लाइक करके बस यही कहा कि मैंने कुछ नहीं कहा। लेकिन इस गैंग को बहुत कुछ करना था, इसलिए इन्होंने तभी के तभी जॉन की आलू पूड़ी बांट दी। साथ ही इन्होंने सिर्फ जॉन की नहीं, चलो आगे बताता हूँ। अब अगली सुबह एक पैट्रिशिया नाम की नर्स अपनी नाइट ड्यूटी करके जब घर पहुंची तो उसने देखा कि उसके हस्बैंड कैप्टन टेरेंस को किसी ने गोली देकर मार दिया, जो देखकर वो काफी सदमे में आ गई। अब जॉन की दुश्मनी डायरेक्ट स्पेंसर से थी, क्योंकि जॉन की वजह से ही वो जेल में गया, इसलिए तब दो Detective स्पेंसर के घर पर पहुंचे, जिनमें कि एक उसका ही पुराना वाला साथी कालू ड्रिस्कॉल भी था।
तब स्पेंसर ने उन्हें बताया कि कल रात मैं अपने घर पर ही था, जिस पर इन डिटेक्टिव्स को विश्वास तो नहीं हुआ, लेकिन अभी ये कर भी क्या लेंगे क्योंकि इनके पास स्पेंसर के अगेंस्ट में कोई प्रूफ नहीं था, इसलिए तब ये लोग यहाँ से चले गए। लेकिन उनके जाने के बाद भी स्पेंसर के दिमाग में ये दो मर्डर्स घूम रहे थे, क्योंकि एक साथ दो मर्डर पक्का कोई कॉन्स्पिरेसी है। साथ ही मीडिया ने भी कैप्टन टेरेंस की मौत को एक सुसाइड का नाम दिया कि वो तो एक नंबर का चोर ऑफिसर था जिसने अपने गिल्ट में आकर खुद की जान ले ली, जो सुनकर पैट्रिशिया को काफी बुरा लगा, क्योंकि कौन चाहेगा यार उसके मरे हुए हस्बैंड या फैमिली मेंबर के बारे में कोई ऐसी बात करे। खैर अब स्पेंसर ने ही अपने दोस्त टेरेंस की Murder Mystery solve करने का फैसला किया, इसलिए उसने डायरेक्ट पैट्रिशिया से बात करी कि मैं चाहता हूँ टेरेंस के कातिल पकड़े जाएं, तो बताओ आखिर बीते दिनों में क्या क्या हुआ। तब पैट्रिशिया ने बताया कि असल में कुछ ऑफिसर्स मेरे घर पर आए, जहां उन्होंने पता नहीं कौन से कोने में से काफ़ी सारे ड्रग्स और पैसे निकाल कर दिखाए कि देखो तुम्हारा हस्बैंड तो इलीगल काम करता है, जबकि पैट्रिशिया को आज तक अपने घर में ऐसा कुछ नहीं मिला। साथ ही उसने बताया कि टेरेंस रोज कैप्टन जॉन के साथ एक क्लब में जाया करता था। तब यह सुनकर स्पेंसर भी उस क्लब में पहुंचा, जहां उसकी मुलाकात जॉन के करीबी से हुई। तब उसने उस करीबी से टेरेंस और जॉन के बारे में पूछा, लेकिन इस करीबी ने कुछ बताने की जगह अपने गुंडों के हाथों स्पेंसर को ही कूड़े की तरह बाहर फेंकवा दिया। तब उसने देखा कि क्लब के बाहर एक ऐसी शॉप भी है जिसमें कि सी C T V camera install है। तब उसने उस दुकान में जाकर एक चोमू ओनर से वो सी सी टी वी फुटेज ले ली, जिसके बाद उस फुटेज को हॉक और स्पेंसर ने जब मिलकर देखा तो इन्हें एक पीले रंग की कार दिखी। साथ ही जिस दिन उनका मर्डर हुआ उस दिन ये दोनों एक साथ क्लब से बाहर आए थे। तब ये देखकर स्पेंसर का शक और बढ़ गया, इसलिए वो अगले ही दिन उस क्राइम लोकेशन पर पहुंचा जहां उसे एक सबूत मिला, जिसके बारे में हमें आगे पता चलेगा। खैर अब वो अपने पुराने साथी ड्रिस्कॉल के पास पहुंचा, जिससे उसने पूछा कि आखिर जब तुम उस क्राइम लोकेशन पर गए तो तुमने वहां क्या देखा, जिस पर ड्रिस्कॉल ने मना कर दिया कि नहीं, मैं तो वहां गया ही नहीं।
जबकि स्पेंसर को वहां से एक टूथपिक मिली जो कि ड्रिस्कॉल हमेशा अपने पास रखता है, पर अभी वो ड्रिस्कॉल से कुछ नहीं कह पाया, इसलिए वो यहाँ से निकलकर हॉक के साथ लंच करने पहुंचा, जहां उसे अपनी एक्स गर्लफ्रेंड लॉरा दिखी। तब लॉरा ने जैसे ही स्पेंसर को देखा तो वो उसे कोने में ले आई, जहां इनके बीच इनके पास्ट को लेकर कुछ गुफ्तगू होने के साथ साथ पिंकी पोंकी भी होने लगी, जिसकी आवाज़ पूरे रेस्टोरेंट ने सुन ली। तब एक तरीके से स्पेंसर लॉरा के लिए दोबारा अट्रैक्ट हो गया। अब ये यहाँ से बाहर आए जहाँ हॉक की किलस रही थी कि इतने में स्पेंसर एक गाड़ी के पीछे तेजी में भागने लगा, क्योंकि उसने वो गाड़ी सी सी टी वी फुटेज में देखी थी जहां जॉन और टेरेंस एक साथ बात कर रहे थे। लेकिन भागते भागते उसके कुत्ते फेल हो गए, जिसमें कि इस कुत्ते ने भी अपना फुल सपोर्ट दिखाया। लेकिन तब इतनी भागम भाग के बाद हॉक ने बताया कि इस गाड़ी का ये नंबर है, जो सुनकर स्पेंसर बोला कि पहले ही बता देता, मेरे कुत्ते फेल करा दिए। खैर अब वो उस नंबर प्लेट की इंफॉर्मेशन अपने तरीके से निकलवाने पहुंचा, जहां उसे पता चला कि ये कार एक आयरिश गैंग के लीडर चार्ली की है, जिसको स्पेंसर काफ़ी अच्छे से जानता है। लेकिन कैसे जानता है बताता हूँ बताता हूँ। असल में काफ़ी टाइम पहले स्पेंसर की एक पड़ोसन थी ग्लोरिया, जो कि एक एक्टिविस्ट थी। तो उसने काफ़ी बार चार्ली जैसे गैंग के खिलाफ आवाज़ उठाई, जिसके बदले में एक दिन उन गैंग्स ने पहले तो ग्लोरिया की पुसी को मार दिया, जिसके बाद उन्होंने एक दिन ग्लोरिया को भी मार के कार में फेंक दिया, जो देखकर स्पेंसर को काफ़ी बुरा लगा। साथ ही ये केस कैप्टन जॉन के हाथों में था, जो चाहता तो चार्ली को अरेस्ट कर लेता, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसलिए ही स्पेंसर उस दिन जॉन से बात करने पहुंचा, लेकिन जब जॉन ने उसे मना किया तो फिर उस मार धाड़ में उसे पाँच साल की सज़ा हो गई। लेकिन अब वो चार्ली को नहीं छोड़ेगा, जो सुनकर हॉक ने जोश जोश में आकर चार्ली की कार के टायर पंचर करके उसकी कार पर एक पुसी भी बना दी, ताकि ये सब देखकर चार्ली को गुस्सा आए। बाकी अब स्पेंसर को बाहर की इंफॉर्मेशन के लिए एक ही आदमी का नाम याद आया, जो था हमारा छंगा। इसलिए वो छंगे से मिलने जेल में आया, जहां उसने छंगे से चार्ली के बारे में पूछा, जिस पर पहले तो छंगा कुछ नहीं बोला, लेकिन जब स्पेंसर ने उसे एक लाइव वीडियो दिखाई कि कैसे हॉक छंगे की बंदी के साथ बैठा है और जल्दी उसकी पिंकी पोंकी भी कर देगा, तब ये देखकर छंगे ने स्पेंसर को एक नाम दिया कि वंडरलैंड। अब ये वंडरलैंड क्या है? तो असल में इस जर्नलिस्ट पोपले ने बताया कि वंडरलैंड एक ऐसा गैम्बलिंग स्पॉट है जिसे सारे माफिया और कुछ police officer sorry corrupt police officer मिलकर चलाते हैं। तब स्पेंसर उस वंडरलैंड को देखने भी पहुंचा, लेकिन वहां कुछ गा मतलब गुंडों ने उसे भगा दिया। दूसरी तरफ जॉन का अंतिम संस्कार हुआ जो किसी शादी ब्याह से कम नहीं लग रहा था। खैर तब ड्रिस्कॉल अपने पार्टनर से बोला कि अब हमें सारे एक्शन बहुत ध्यान से लेने होंगे क्योंकि शायद स्पेंसर वंडरलैंड तक भी पहुंच चुका है। तब ये सुनते ही उसके पार्टनर ने एक रेस्टोरेंट में स्पेंसर पर हमला कराया, जहां स्पेंसर कोई खली का बच्चा तो है नहीं, इसलिए वो जैसे तैसे उन गैंगस्टर से लड़ ही रहा था कि इतने में हॉक इस रेस्टोरेंट में अपनी गाड़ी घुसाकर स्पेंसर को यहाँ से ले गया। तब ये समझ गए कि अब वो गैंगस्टर इन्हें नहीं छोड़ेंगे, इसलिए वो हेनरी को अपने साथ लेकर लॉरा के घर पर पहुंचे ताकि वो वहां कुछ दिन सेफ रह सके, क्योंकि गैंगस्टर्स को लॉरा के बारे में अभी तक कुछ नहीं पता। जिसके बाद स्पेंसर एक बार पैट्रिसिया से मिलने पहुंचा, जहां उसने पूछा कि क्या टेरेंस के पास ऐसा कुछ था जो उसने सबसे छुपा कर रखा हो। सबसे छुपाया तो पैट्रिसिया को कैसे पता होगा। खैर तब ये सुनकर पैट्रिसिया ने स्पेंसर को एक रिकॉर्डिंग दी, जिसे जब स्पेंसर ने सुना तो पता चला कि इस रिकॉर्डिंग में जॉन ने ये कन्फेस कर दिया था कि वो और ड्रिस्कॉल याकूजा बॉस के साथ मिलकर उस गैम्बलिंग स्पॉट को चलाते हैं, जो रिकॉर्ड करके टेरेंस जॉन के खिलाफ एक्शन लेता, लेकिन उससे पहले ही उन लोगों ने टेरेंस पर हमला कर दिया। तब स्पेंसर उस रिकॉर्डिंग को एस पी डी के पास लेके पहुंचा, लेकिन एस पी डी ने अभी एक्शन लेने से साफ मना कर दिया क्योंकि ये एविडेंस किसी भी Detective पर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए काफ़ी नहीं है। जो सुनकर स्पेंसर को काफ़ी गुस्सा आया, इसलिए अब उसने ये खेल अपने हाथ में लेने का फैसला किया, जिसके लिए वो सबसे पहले चार्ली के पास पहुंचा, जिसे टॉर्चर करते हुए उसे पता चला कि आज ही एक ट्रक से भरा ट्रक वंडरलैंड जाएगा। तब ये सुनते ही इन्होंने उस ट्रक पर थॉर का हथौड़ा फेंक कर ट्रक का ट्रैक ही चेंज कर दिया, जिसके बाद इन्होंने हेल्प करने के बहाने उन ट्रक ड्राइवर को मार पीट कर ये ट्रक उनसे छीन लिया। लेकिन जैसे ये घर पर पहुंचे तो इन्हें पता चला कि हेनरी बाहर छोले भटूरे लेने गया था, जहां ड्रेसकॉल के आदमियों ने उसे पकड़ लिया। तब ड्रेसकॉल बोला कि अगर तुम्हें हेनरी सही सलामत चाहिए तो वो ट्रक लेकर वंडरलैंड पहुंच जाओ, जो सुनकर स्पेंसर हॉक के साथ वंडरलैंड में पहुंच गया, जहां उसने आओ देखा ना ताओ सीधे ट्रक से सब कुछ उड़ाना शुरू किया।
तभी बाकी गैंगस्टर भी उन्हें रोकने लगे, लेकिन ये अपनी पूरी तैयारी के साथ आए थे, जहां इन्होंने भी उन सब पर फायरिंग शुरू करी। तब हॉक ने भी उन सब पर भौंक भौंक के सारे गैंगस्टर्स की लुप लुप कर दी। तभी स्पेंसर का सामना ड्रिस्कॉल से हुआ, जहां ड्रिस्कॉल अपने वेस्ट इंडीज होने का सबूत देते हुए स्पेंसर की तोड़ाई करने लगा। तब स्पेंसर ने भी खूब पिटने के बाद फाइनली अपना असली रंग दिखाया, जहां उसने ड्रिस्कॉल की हथकड़ियां उसे ही पहना दी। तभी यहाँ स्पीडी भी पहुंची, जिनके सामने अब ड्रग्स, ड्रिस्कॉल, चार्ली सारे गैंगस्टर थे, जिन्हें उन्होंने तभी के तभी अरेस्ट कर लिया। जिसके बाद ये कैसीनो बंद हो गया। साथ ही टेरेंस के ऊपर से भी सारे चार्जेस हटा दिए गए और उल्टा ड्रिस्कॉल पर ग्लोरिया के मर्डर चार्जेस अलग से लगाए गए। तब स्पेंसर अपनी टीम के साथ बाहर लंच करने पहुंचा, जहां इन्हें एक बेकसूर आदमी अरेस्ट होता दिखा, जिसका मतलब स्पेंसर की लड़ाई आगे भी चलेगी, लेकिन अगले पार्ट में। बाकी ये मूवी यहीं पर खत्म हुई। और अब कहानी कैसी लगी दोस्तों, लाइक कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अब चैनल सब्सक्राइब करके हम देखते हैं हमारे आज के शाउट आउट, जहां उज्जवल भाई का कहना है कि दोनों चैनल मूवी के हैं तो एनिमे का भी शुरू करूं। तो भाई देखो, मैंने इतना एनिमे देखा ही नहीं है, तो या तो आप मुझे सजेस्ट करो कि कौन सा देखूं और फिर आपको एक्सप्लेन करूं, या फिर मैं खुद अपना डिसाइड करके आपके लिए एनिमे भी ले आऊँगा जल्दी, ठीक है, तो टेंशन मत लो। और हाँ, डी के बॉस भाई, आप कह रहे थे ना Wolf of the Street explain करूं, तो देखो कैसिन भाई ने बताया कि जो मूवी पहले ही देख रखी है तो दोबारा नहीं देख रहे, इसलिए ब्रो मैं उन मूवीज़ को लाता हूं जो ऑलरेडी बाकी चैनल्स ने ज़्यादा एक्सप्लेन ना की हो, ताकि आपको एकदम फ्रेश कंटेंट ही डिलीवर हो सके, ठीक है ब्रो। बाकी निश्चय भाई को भी शाउट आउट डन। और हाँ, चैनल पर डॉनली भाई की एकदम नई मूवी की एक्सप्लेनेशन आ गई तो देख लेना। साथ ही दूसरे चैनल पर भी एक नई तगड़ी हॉरर मूवी की एक्सप्लेनेशन आई है तो वो भी देख लेना, ठीक है। और उन दोनों वीडियो को मैं एंड स्क्रीन पर लगा दूंगा। बाकी इसी के साथ अब हम मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।